मेरे प्यारे दोस्तों नमस्कार दोस्तों अक्सर का हम ये ही सुनते हैं कि बेटी की शादी हो जाने के बाद उसके सफ्राल वाले बहुत ही खराव हैं उसके सफ्राल वाले बहुत परेशान करते हैं तो दोस्तों क्या कभी इन बातों को गहराई से जानने के कोशिश करी हैं दोस्तों आईए जानते हैं एक कहानी के माध्यम से तो कहानी को अंत तक अवश्य सुनिए दोस्तों एक बेटी की नई नई शाड़ी ओई थी और वो सस्राल से एक महीने बाद जब अपने माय के लोटी तो मा के सामने बैठ कर रोने लगी और आशु बहाते हुए बोली मा तुमने मुझी किस घर में पटक दिया है वहाँ तो मेरी इज़्जत ही नहीं है वहाँ कोई मेरी इज़्जत नहीं करता सारा दिन नौकरानी की तरह रसोई में खड़ी रहती हूँ किसी को भी दया नहीं आती मुझ पर कभी साससुर की रोटी पकाओ तो कभी दो छोटे देवर की रोटियां पकाओ एक ननद है वो जब कॉलिज से लोटे तो उसके लिए भी रोटियां पकाओ और तो और आए दिन सासुमा के रिष्टेदार आते रहते हैं उन सब के लिए भी मुझे ही चाय नास्ता बगेरा तयार करना पड़ता है रोट गंदे कपड़ों के धेर इकठे हो जाते हैं आराम ही नहीं मिलता जिंदगी नरक हो गई है ननद को बिष्टर पर बैठे बैठे ही सब कुछ चाहिए जानती हो मा अभी कुछ दिन पहले मुझे अपने पती पर तब गुस्सा आया जब उन्होंने महिने की पूरी तनुख़ा सासु मा के हाथों पर रख दी और मुझसे ये कहा कि तुम्हें जो कुछ भी चाहिए वो एक पर्ची में लिख देना मैं साम को लोटते हुए ले आऊँगा तो उस बेटी की बातों को ध्यान से सुनकर मा ने थोड़ा सोच कर कहा तो तुम क्या चाहती हो तो उस बेटी ने जवाब दिया कि मा मुझे उन सब के साथ नहीं रहना है बस मैं और मेरे पती हम दोनों ही अपनी एक अलग ग्रस्ती वसालें कुछ ऐसा उपाय बताओ तो मा चौक गई और बेटी से कहने लगी कि बेटा तुम्हारे पास दो ही रास्ते हैं एक तो तुम वहीं रहो और उन सब की सेवा करो क्योंकि वह परिवार भी अब तुम्हारा ही है और अगर तुम चाती हो कि तुम अपने पती को किसी किराय के मकान में ले जा सकती हो वहाँ तुम्हें किसी का खाना नहीं पकाना पड़ेगा किसी के कपड़े नहीं दोने पड़ेंगे पती की पूरी तनुखवी तुम्हारे हाथ में आएगी लेकिन ये याद रखना जब तुम्हारे कोई पुत्र होगा उसकी भी शादी होगी जब तुम्हारे घर में भी बहु आएगी तब उस वक्त तुम यही चाहोगी तब उस वक्त भी तुम यहीं चाहोगी कि मेरा बेटा और मेरी बहु मेरे साथ ना रहे कर कहीं और रहे अलग या यह चाहोगी कि मेरा बेटा और मेरी बहु मेरे ही साथ रहे और तुम अपने नाती पोतों के साथ फिलना चाहोगी प्यास लगने पर मेरे नाती दोड़ कर मेरे पास पानी का गिलास लिए आएंगे कोई चस्मा ढूंड कर मेरे हाथ में थमा देगा कोई कहेगा दादी जी खाना बन चुका है ठाली लग गई है आओ हम सब मिलकर खाएंगे मा ये सब कहती रहे जिन कर्मों को तुम दुख बता रही हो एक एक करके गिन रही हो दरसल यही जीवन के महत्व पूर्ण छण है एक सफल ग्रेडी अपने हर एक कार्यों को सरल बना कर जट निप्टा लेती है उसका रौना नहीं रोती दुनिया में जो लोग सफल हुए हैं वो अपनी जिम्मेदारियों से भागते नहीं हैं बलकि अपनी जिम्मेदारियों को वखोवी निभा लेते हैं और बेटी ये जो तुम जिने दुख समझ रही हो वो दरसल तुम्हारी सासुमा तुम्हे एक जिम्मेदार बनाना सिखा रही है वो तुम्हे आने वाले समय के लिए और आने वाली अनेकों परिशानियों से लड़ना सिखा रही है बरसों से हर सास अपनी बहु को अपनी जगे पर जिम्मेदार बनाना ही सिखाती है सास अपनी बहु को जिम्मेदार बनाने के लिए ही ऐसा करती है कल तुम भी अपनी बहु को जिम्मेदार बनाने के लिए उसे मजबूत बनाओगी तो बेटी घर के बुजुर्ग कब तक है और कब तक नहीं होंगे ये कोई नहीं जानता वो अपनी आने वाली पीडियों को मजबूत और रिष्टे निभाते हुए देखना चाते हैं कल तुम भी अपने बच्चों से यही आशाएं रखोगी न तो बेटी की आँखों में आशु आ गई और उसी वक्त बेटी ने अपना बैग उठाया और बोली बस मा बस मैं समझ गई हूँ आपकी बातों में अनमोल सीख है मैं चली अपने ससुराल साम होने वाली है सासु मा के पैरों में दर्द रहता है उनके गुष्णों की मालिश भी करनी है तो वो बेटी इतना कहकर मुस्कराती हुई ससुराल की ओर चल दी वहीं दूसरी ओर मा अपनी बेटी की समझ दारी पर मुस्करा रही थी तो दोस्तों आपने इस कहानी में सुना कि किस तरह से एक मा ने अपनी बेटी को कितना अच्छा रास्ता दिखाया तो इसी तरह से यदि हर मा अपनी बेटी को यही समझाए यही सिखाई तो शायद किसी घर में कलेश कलेश वो ही ना दोस्तों ये जो परिवार होता है ये जो सास ससुर ननद देवर जेट ये होते हैं ये किस्मत बालों को ही मिलते हैं और ये केवल एक बहु की जिम्मेदारी नहीं होती है ये सास की भी जिम्मेदारी होती है कि सास को को भी अपनी बहु को बेटी समझना चाहिए और बहु को भी सास को अपनी मा के समान ही समझना चाहिए बलकि उनको अपनी मां से बढ़कर समझना चाहिए दोस्तों एक मां अपनी बेटी को पालती है बढ़ा करती है एक मां अपनी बेटी को ससुराल जाने टक का सब सिखा दे लेकिन एक सास अपनी बहु को उसे जीवन जीना सिखाती है जीवन में कठनाईयों से लड़ना सिखाती है कि किस तरह से जीवन में जब कठनाईयां आती हैं तो हमें उनसे लड़के उनसे पार होना है और हमें अपना जीवन एक सफल ग्रेणी की तरह बिताना है और इस घर को स्वर्ग बनाना है दोस्तों यदि साथ ससूर हैं तो आपके बच्चों को दादी बावा का या दादी दादा का प्यार मिलेगा यदि आपके साससुर नहीं है तो आपकी बच्चे दादी दादा के प्यार से वंचित रह जाएंगे और दादी दादा का प्यार तो दुनिया में सभी लोग जानते हैं कि क्या होता है तो दोस्तों आशा है आपको आज की कहानी अच्छी लगी होगी दोस्तों ये कहानी आपको कैसी लगी क्रपया मुझे कमेंट में ज़रूर बताईए कहानी अच्छी लगी हूँ तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए और हाँ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए जिसे आपको आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले तो मिलते हैं फिर एक और चैनल कहानी लेकर तब तक के लिए नमस्का धन्यवाद